हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम देख रहे हैं NET CSIR दिसंबर 2019 के MATHEMATICAL APTITUDE के क्वेश्चंस। चलिए स्टार्ट करते हैं। Based on the bar chart shows here which of the following reference is correct. मतलब हमको ये चार स्टेटमेंट दिए यहाँ पर, तो ये चार स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। देखिए ये चार स्टेटमेंट है, ये चार स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये हमको यहाँ पे बताना है। देखिए तो यहाँ पे हमको ग्राफ दिया है, KG of rice produce per lakh, मतलब एक लाख लीटर पानी में कितना राइस प्रोड्यूस किया है। तो रीजन ए 60 किलोग्राम प्रोड्यूस करता कर रहा है, सेम अमाउंट ऑफ वाटर, ठीक है, वाटर का अमाउंट चेंज नहीं किया है ग्राफ के लिए। बी रीजन 40 किलोग्राम प्रोड्यूस कर रहा है, सी रीजन 30 किलोग्राम प्रोड्यूस कर रहा है और डी रीजन 20 किलोग्राम प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे हमको जो ऑप्शन दिया है, option A, sorry option first, region A uses maximum water per KG of rice, तो बिल्कुल भी नहीं, बल्कि रीजन ए जो है ये मैक्सिमम प्रोडक्शन दे रहा है पर लीटर में, ठीक है। रीजन ए यूजेस, यहाँ पे हमको बोला है मैक्सिमम वाटर, तो वाटर उतना ही यूज कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मिनिमम होता तो चल जाता। Region A uses minimum water per KG of rice, मतलब समझ लीजिए क्योंकि यहाँ पे एक लाख लीटर में 40 किलोग्राम अगर प्रोडक्शन मिल रहा है तो यहाँ एक लाख लीटर में हमको 40 मिल रहा है और हमको ए रीजन में मिल रहा है 60, बी में 40, सी में 30 और डी में 20, मतलब हमारा प्रोडक्शन कम कम हो रहा है, पानी का अमाउंट सेम है, ठीक है। तो यहाँ पे ज़्यादा पानी तो यूज़ नहीं कर सकता, तो ए रीजन कम पानी यूज़ कर रहा है, तो ये इसलिए हमारा ये ऑप्शन नहीं हो सकता। Average water consumption for four region is, तो एवरेज तो हम यहाँ निकाल नहीं सकते क्योंकि हमको ये जो प्रोडक्शन दिया है वो प्रोडक्शन किस बेस पे दिया है, एक लाख लीटर में प्रोडक्शन कितना हुआ है। तो ये एक लाख लीटर है, ये भी एक लाख लीटर है, ये भी एक लाख लीटर है और ये भी एक लाख लीटर है, मतलब ये भी मेरा आंसर नहीं हो सकता। अब देखिए, अब वो बोल रहा है region D uses thrice amount of water, तो रीजन डी जो है वो थ्री टाइम्स वाटर यूज करेगा कंपेयर टू ए। अब यहाँ पे कंफ्यूजन होता है कि ये किस तरह से पॉसिबल है, तो देख लीजिए ए रीजन जो है, ए रीजन जो है, ठीक है, वो 60 किलोग्राम का प्रोडक्शन कर रहा है पर लाख लीटर ऑफ वाटर में, ओके। अब डी कितना कर रहा है, डी प्रोड्यूस कर रहा है 20 किलोग्राम। तो अब अगर समझ लीजिए मुझे डी रीजन में 60 किलोग्राम का प्रोडक्शन लेना है तो मुझे पानी कितना लगेगा। देखिए 20 किलोग्राम के लिए एक लाख लीटर लग रहा है, ठीक है, तो 60 किलोग्राम के लिए कितना लगेगा, तो 60 किलोग्राम के लिए लगेगा मुझे तिगना, मतलब 3 लाख लीटर ऑफ वाटर। तो देख लीजिए ट्रिपल।
मतलब डी रीजन ये थ्री टाइम्स वाटर यूज करेगा कंपेयर टू ए रीजन, मतलब मेरा ये आंसर जो है ये करेक्ट है। अब फोर्थ ऑप्शन भी देख लेते हैं, region B uses twenty lakh litre of water less water than region A. तो रीजन बी जो है वो 20 लाख लीटर पानी कम यूज करेगा, तो जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि यहाँ पे 20 किलोग्राम का डिफरेंस है, पानी के यूज का डिफरेंस नहीं, ठीक है। डिफरेंस जो है वो प्रोडक्शन का है यहाँ पर 20 का। ओके चलिए, तो ये भी ऑप्शन मेरा इनकरेक्ट रहेगा, सो मेरा करेक्ट आंसर है ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, और ये एक बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा क्वेश्चन है, डायरेक्शन बेस्ड क्वेश्चन है। देखिए क्या बोला गया है यहाँ पर, मैं यहाँ पे आपका ऑप्शन भी नहीं बताऊंगा, ये इतना इजी क्वेश्चन है। चलिए तो यहाँ पर मेरे पास में जो क्वेश्चन दिया है उसमें मुझे बोला गया है कि करण's हाउस इज 20 मीटर। सबसे पहले तो ये डायरेक्शन क्वेश्चन में आप सबसे पहले इसको ध्यान में रख लीजिए, एक वर्ड वी, ठीक है, तो वी पहले लिख लीजिए जो ऑर्डर में हम लिखते हैं, तो वी, तो वी मतलब डब्ल्यू और ई को थोड़ा डिफरेंस में लिख लीजिए। तो ये डायरेक्शन है वेस्ट और ये डायरेक्शन है ईस्ट, ठीक है। अब ऊपर रहेगा नॉर्थ और नीचे रहेगा साउथ, ठीक है। ये फोर हमारे बेसिक डायरेक्शंस है। अब इसके अलावा और कौन सी कौन सी डायरेक्शंस है हमारे पास, देखिए अगर इनके दोनों के बीच में अगर मुझे चाहिए तो ये है नॉर्थ ईस्ट, इन दोनों के बीच में अगर चाहिए तो यह है साउथ ईस्ट, इन दोनों के बीच में चाहिए तो यह है साउथ वेस्ट, और इन दोनों के बीच में चाहिए तो ये रहेगा नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। तो ये एट डायरेक्शंस टोटल हमारे पास में है। चलिए अब हम क्वेश्चन देखते हैं, हमारा क्वेश्चन क्या है, Karan's house is 20 metre to east of Rahul's house, ठीक है। तो करण का जो घर है वो ईस्ट डायरेक्शन में है 20 मीटर्स में, किसके कंपैरिजन में, राहुल के कंपैरिजन में। तो राहुल के घर से 20 मीटर पे है के का घर, और वो भी सॉरी करण का घर, वो भी ईस्ट डायरेक्शन में। अब बोला गया है कि Mehul's house is 25 metre, Mehul's house is 25 metre, direction कौन सा है, नॉर्थ ईस्ट। देख लीजिए नॉर्थ ईस्ट का है, ये नॉर्थ ईस्ट मतलब नॉर्थ और साउथ ईस्ट के बीच में, मतलब ये डायरेक्शन, ओके, कुछ इस तरह से। तो यहां पर आ गया मेहुल का घर, ठीक है, 25 मीटर्स। अब हमको पूछा गया है with respect to Mehul's house, Mehul के हाउस के कंपैरिजन में करण का हाउस कौन से डायरेक्शन में आएगा। देखिए तो करण का हाउस कहाँ पे आ रहा है, डाउनवर्ड डायरेक्शन। डाउनवर्ड डायरेक्शन मतलब कौन सा, साउथ। तो मेरा आंसर रहेगा साउथ, ठीक है। अब आपको मैं ऑप्शन बता रहा हूँ कि ऑप्शन कौन से कौन से दिए हैं हमको।
देखिए ऑप्शन है मेरे पास ईस्ट, साउथ, नॉर्थ ईस्ट और वेस्ट। सो मेरा option number second correct answer है, ठीक है। चलिए, तो इसलिए कहा था कि काफ़ी इजी क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये भी एक प्रोबेबिलिटी बेस्ड क्वेश्चन है और ये बहुत ही ज़्यादा एक इजी तो नहीं बोलूँगा मैं, लेकिन कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। आपको यहाँ पे बस थोड़ा सा सोचना है प्रॉपर तरीके से। चलिए यहाँ पर क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं हम। क्वेश्चन क्या दिया है मुझे, a bag contain eight red balls, ठीक है, तो रेड बॉल है मेरे पास एट, उसके बाद ब्लू बॉल्स है हमारे पास टेन और ग्रीन बॉल्स है हमारे पास सेवनटीन। ओके, चलिए, What is the minimum number of balls that needs to be taken out from the bag to ensure that at least one ball of each color? अब मुझे आ, हर कलर की एक बॉल चाहिए, तो मुझे कम से कम कितने टोटल नंबर ऑफ बॉल्स लेना पड़ेंगे। देखिए तो यहाँ पे स्टूडेंट क्या करते हैं, चलिए तो रेड में एट है भाई और ब्लू बॉल्स है हमारे पास टेन, तो टेन प्लस एट हो जाएगा एटीन और इसमें से एक ले लेते हैं तो हो जाएगा नाइनटीन, ठीक है। तो देखिए बहुत सारे स्टूडेंट यहीं पे ये गलती करते हैं। ये तो सही है कि ठीक है आपने रेड और ब्लू बॉल का पूरा कॉम्बिनेशन मतलब पूरे के पूरे बॉल्स को कलेक्ट कर लिया और एक एक्स्ट्रा बॉल ले लिया, तो इसका मतलब ये है कि रेड एट है उसमें से कोई एक रेड आ जाएगा, तो ब्लू हमारे पास टेन है तो उसमें से कोई एक आ जाएगा, और ग्रीन तो एक हमने ले लिया है तो मतलब हमारा आंसर है नाइनटीन। लेकिन ये गलत है, क्यों? क्योंकि हमको ये कहीं पर भी नहीं बोला गया है कि कॉम्बिनेशन आपका रेड और ब्लू का ही होना चाहिए, ठीक है। कॉम्बिनेशन मतलब पहले दो कॉम्बिनेशन, पहले दो का कलेक्शन मैं रेड और ब्लू का लूँ, ऐसा ज़रूरी नहीं है, मैं ब्लू और ग्रीन भी ले सकता। तो मुझे अब एक चीज़ को ध्यान में रखिएगा कि जब हमको ये वर्ड आता है मिनिमम, ठीक है, तो इधर हमको उल्टा काम करना है, इधर हमको मैक्सिमम नंबर को पहले लेना है। तो मैक्सिमम नंबर कौन से है हमारे, ब्लू और ग्रीन, तो मतलब टेन प्लस सेवनटीन। ओके, तो टेन प्लस सेवनटीन हो जाता है हमारा ट्वेंटी सेवन। ओके, अब ये जो मिनिमम नंबर लास्ट वाला बचा है एट, इसमें से कोई एक बॉल और लेना पड़ेगा हमको, तो ट्वेंटी सेवन प्लस वन हो जाएगा twenty eight. Okay, so my answer is twenty eight, मतलब मेरा ऑप्शन नंबर थ्री। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। ये भी बहुत एक one of the easiest question था और इसमें तो मैं आपको एक ऑप्शन से एक अलग मेथड यहाँ पे बता बता रहा हूँ। देखिए बाय यूजिंग ऑप्शंस भी हम प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। कभी कभी एक पर्टिकुलर मेथड से जाने के बजाय हमको बाय ऑप्शन जाना भी कभी कभी ईजी हो जाता है। हमको देखिए यहाँ पर स्टूडेंट ध्यान में रखिए क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम हम दे रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हमको कम टाइम में आंसर निकलना है। मेथड कौन सा यूज़ किया है ये आपसे कोई नहीं पूछने वाला। चलिए, तो यहाँ पे मुझे क्वेश्चन क्या बोला गया है, two digit number is such that if digit four is place to its right. अब यहाँ पे राइट का मतलब क्या, बहुत बार स्टूडेंट को ये कंफ्यूज होता है कि राइट मतलब क्या ना है। तो देखो हमारा राइट मतलब नंबर का राइट और हमारा लेफ्ट मतलब नंबर का लेफ्ट। तो मेरे पास कौन से कौन से नंबर है, 48 है, चलो 48 के राइट में मैं 4 रख देता हूँ, 484 हो जाएगा। 54 है, 54 के राइट में 4 रख देता हूँ, 544 हो जाएगा। 64 के राइट में 4 रख देता हूँ, सिक्स फोर फोर हो जाएगा। 56 के राइट में 4 रख देता हूँ, 564 हो जाएगा। Its value would be increase by 490, तो 490 से वैल्यू बढ़ गया। फाइंड द ओरिजिनल नंबर। तो अब एक काम कीजिए, तो ये जो भी वैल्यूज है यहाँ पे हमने लिखे है 484 या 554 या 654 या 564, ये ऑलरेडी बढ़ी हुई वैल्यू है 4 रखने के बाद। ओके, ओरिजिनल नंबर कौन सा था? ओरिजिनल नंबर यहाँ पे है मेरे पास 48, यहाँ पे है 54, यहाँ पे है 64 और यहाँ पे है 56। अब देख लीजिए किसका सब्ट्रैक्शन 490 आएगा, क्योंकि आपने ऑलरेडी बढ़ा हुआ नंबर लिया है, ये ओरिजिनल नंबर है, तो बढ़े हुए नंबर में से ओरिजिनल नंबर माइनस करेंगे तो हमको 490 मिलना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 4 में से 8 पॉसिबल नहीं है, तो मैंने एक कैरी कर लिया, तो 14 माइनस एट सिक्स, तो देखिए यूनिट प्लेस पे 6 आ रहा है, मुझे तो 0 चाहिए, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। यहाँ पर 4 माइनस फोर ज़ीरो और 54 में से 5 माइनस करूंगा तो बचता 490। देखिए मुझे आंसर मिल चुका है 490। बाकी जगह आप करके देख लीजिए, आपको नहीं मिलेगा। 4 माइनस फोर ज़ीरो, सिक्सटी फोर माइनस सिक्स फिफ्टी एट, मतलब यहाँ पे 580 मिल रहा है। यहाँ पे फोर्टीन माइनस सिक्स, फिर से यहाँ पे एट, मतलब यूनिट प्लेस ही एट है, तो ये मेरा पॉसिबल आंसर नहीं है। तो देख लीजिए यहाँ पे 580 मिल रहा है, सो 490 मेरा यहाँ पर मिल रहा है, मतलब मेरा कौन सा नंबर था 54। So where is 54, option number 2। Okay, तो ये थे हमारे क्वेश्चंस। एक क्वेश्चन के लिए स्टूडेंट देखिए मैं एक स्पेशल वीडियो यहाँ पर बनाऊंगा, क्योंकि उसका जो कॉन्सेप्ट है, देखिए हम क्वेश्चन देखते हैं। ये जो एक क्वेश्चन यहाँ पर है, तो ये जो एक बहुत कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, इसके यहाँ पर देखिए मैं आपको एक शॉर्ट में यहाँ पर बता रहा हूँ कि जैसे हमारा फंक्शन है y is equals to constant, constant को मैं k बोल रहा हूँ, e raise to power x, तो ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन है।
तो यहाँ पर के के दो टर्म्स होते हैं, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पे मैं हर कर्व किस तरह से बनता है तो ये क्वेश्चन के ऊपर मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा। तो अगर आपको ये क्वेश्चन चाहिए तो आप वो वीडियो को ज़रूर देख लीजिए। तो यहाँ पे हम इसको स्टॉप करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम इस क्वेश्चन को ज़रूर देखेंगे। Thank you.